इसकंद पुराण करती है जिस व्यक्ति पर करजा बहुत जादा मात्रा में हो जाता है और करजा चूकता नहीं है आप बहुत प्रयास कर लिए करोड़ों रुपे का करजा हो गया यहां से लिए वहां दिया वहां से उठाया वहां दिया वहां से उठाया वहां दिया तो इसलिए प्रशास्निक कारे के लिए मानसिक टेंशन में परिशानियों में बटकेश्वर महादेव का इस्मर्ण किया जागा और यदि निवेदन करूंगा बहुत जादा यदि आपको करजा हो गया है बहुत जादा करजा हो गया और वो करजा चूकी नहीं रहा तो थोड़े हुआ चावल पीस के गलालना चावल को और पीस लेना पिस के उस पानी में मिलालना और मिलाकर उस quizz error in पीसली टालकर बटके श्र महारेयों के नामसे बढकी पेड़के नीचे अपनी कामना करकर जो कर्जा हुआ है उसा तरजे का भान देते हुए, इसमन देते हुए, छोड़ दी, महाराच, दो या तीन सुमबार एक ही जगा पर करना, तीन सुमबार वाद महीं से, बढ़के पेड़की थोड़ी सी जड़ उठालाना, और जड़ को एक कोई धागे में बांद कर, या तो अपनी गले में डाल लो या अपनी जेब में पटक लो, उसको थोड़े दिन पटक कर रखना, लगवग लगवग दो से तीन महीना पटक कर रखो, वो जड़ जैसे बढ़का पेड़ विस्तार होता है, पानी गिरे ना गिरे, जल बृष्टी हो ना हो, गर्मी पड़े ना पड़े, उसको कोई पड लग नहीं पड़ता, बड़का ब्रक्च आप रूप पहलता जाता, उसकी जड़े अपने आप प्रबल होती है, उसी तरह ये बटकेश्वर महादेव, कहीं से भी, अगर जड़ आपके पास में रखी है, एक महीना, दो महीना, तीन महीना तक, तो ये जड़ अपने आप ल प्रशुपति वृत लाकना करो. बस दिल से अगर आपने प्रशुपति वृत करा है, बाबा विश्वनात के पाच प्रशुपति वृत होते हैं, किसी बी सुम्बार से चालू कर सकते हैं, बस करना क्या है? सुबा पूजन की ठाली लगा कर लेकर जाना है, संकर भगवान के शिवलिंग की पूजन करना है मंदिर में, अभी शेक पूजन करो, वो थाली भापिस लेकर आजाओ, घर में रग दो, उसी थाली में शाम के समय, प्रदोश काल में, सूरी ढूग रहा हो, उसके कुछी समय के बाद, आप आनंद में, छे दिए घर से लेकर जाओ, थोड़ा सा मंदर में अलग-अलग रखी है, एक ही प्लेट में तो हिस्से नहीं रखना है, दोनों हिस्सों को अलग-अलग काटोरी में, अलग-अलग दोने में, अलग-अलग प्लेट में, बाबा को रख दो, और एक हिस्सा, एक दिया लेकर आजाईए, घर के दरवाजे में ना करकर घर के अंदर सीधा पाऊं रखकर अंदर चले जा। सुवेरे फरियाल करो, शाम को भोजन करो, जब भोजन करो, उस समय पर जो मिंठे का आपने भोग लगाया था भोलनाजी को जिसका एक हिस्सा लेकर आयो, सबसे पहले भोजन में वो हिस्सा का, परसाद का जो हिस्सा लेकर आयो, उसमें से किसी को वो हिस्से में से परसाद नह पर इसका नियम यह है कि परशाद जब आप लेकर आते हैं आपको पहले भी कथा में कहां कि शंकर का परशाद रात भर नहीं रखा था जितनी जल्दी आप परशाद का हिस्सा लेकर आए हैं आदे घंटे के अंदर कौन घंटे के अंदर आपको वो परशाद पाना है और बाट जो रहा, आपका इंतजार कर ला, यह नहीं होना चाहिए, महाराज, कितना सुंदर कहा है, सास्त्रों में, कि केवल एक देव, अधिदेव, महादेवे के से होते हैं, जिनका परशाद रात भर नहीं रखाता है, आह से लिए आए, परशाद लाकर, ताजा रहता है, जब खरीज में परशाद रखा रहता है, वो इंतजार करता है, कि कोई मुझे परशाद भक्षन करे, परशाद का मतलब होता है, प्रभू का साक्षाद दर्शन, परशाद का मतलब ही है, यह प्रशाद, प्रभू का साक्षाद दर्शन, वो रखा रखा, जब जब ज़्यादा स हुआ है रखा हुआ है बेटा खाएगा बहु खाएगा ये खाएगा वो खाएगा फिर दीरे दीरे वो बद्धुआ देना प्रारम कर देता है जिससे घर में बड़ी बिमारी फैलने लगती है बड़ा रोग आने लगता है तो लोग सोचते हैं हमारे घर में ना तो हम कोई न तरीका में तो कोई बिमारी नहीं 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 है फिर बिमारी कांसे आई ना तो हम कोई वेस्वन करते हैं ना कोई मद्रापान करते हैं ना कोई मांसार फिर ये बिमारी का उसका कारण है कि तुम उस परशाद का लाकर महिनों तक पड़ा हुआ इंतजार कर रहे हैं खाएंग जितने आपको पाना है जितना आपको लेना है उतना प्रयोकतर जादा रखकर बहुत दिनों तक पड़ा है थोर रखिये मौन फाल रखा है लड़ू रखा है पेडा रखा है कुछ समान रखा है नहीं नहीं जितना बने उतना लाओ नहीं तो किसी को तुरंत बाट दो समापन करो पर अपने यहां पर बहुत दिन तक रख कर उसका बाबा स्वयम मेरा श्री जी बाबा मेरे तुरुपत मन नहीं करता सक्तियों जैसा कर्म मत करो जिससे हमें कश्ट की कई लोग करते हैं हमने परशुपती ब्रत करा हमारा बहुत काम हुआ अब कई लोग करते हमने करा पर हमको अभी तक उसका कानण है कि तुम बहुत देर तक परशाथ को इंतजार करा रहे है तो बाबा भी आप को इंतजार करारा रहा हूं इस समय का भानना छाएं निगाहटी दुरगटना घटी भास द्यान करते हैं कि हम पूजन करते हैं पाट करते हैं हम अर्चना करते हैं, हम भगवान की सेवा करते हैं, फिर दुख हम कोई क्यों आता है, उसका कारण केवल इतना सा क्यों है, दुख हम खुद बुलाते हैं, दूसरा नहीं, हम सुता, पश्यूपति व्रत पाच व्रत करो पाच व्रत कूर्ण होने पर कई माता है कि बीच में हमारे व्रत शूट जाते हैं रजसुला धर्म के समय पर तो ब्रत तो करना पड़ेगा पर पूजन नहीं होगी और वो गिंती में भी नहीं आएगा पर ब्रत करना है पर गिंती में नह जितने दिये अपने लगाएं उसी गिंती में आई और महाराज पांच वरत जब पून हो जाएं पांच वरत रहे तब एक नरियल श्रीफल उस पर एक मोली नाडा लच्छा लपेट कर उस पर ग्यारा रुपे रख कर कोई आपको किसी को ना भोजन कराना है ना बंडारा करना है केवल मोली लच्छा लपेट कर ग्यारा रुपे रख कर बाबा विश्वनात के सम्मुक में संकर जी की वो जला धारी जो गोल है माता जगत जन्नी का हस्त कमल उसी पर रख देना है बिंती कर देना बाबा मेरी ये कामना से मैंने ये व्रत किया जो पचुपती व्रत इस मेरी कामना पून करना बाबा को जोली पसार कर प्रणाम करो और अपने घर को चल ज़िए बस यही पाँच व्रत का विधान पशुपती व्रत ऐसा कोई काम नहीं जो ना हो बस दिल से अगर व्रत किया है तो बाबा मनो कामना पून तो करे ही है आप हमारे गर के चाहे घर की धर्म पत्नी हो चाहे भान्जे हो कोई प्रोबलम होती है मुझे से कह रहे थे परशुपति भ्रत कर लो उदो बस परशुपति भ्रत में आपका भाव शुब्ज हो ना चाहिए निर्मल जित्र निर्मल मन सो मोही पावा, मोही छलचिद्र कपट ना भावा, निर्मलता के भाव में बगवान मिल सकता, और फिर निवेदन करूँगा, एक लोटा पानी चड़ाओ, ना चड़ाओ, पर बावा से दिल से आप मिलो तो एक मर, दिल से उसे कहो तो, शिव, शंकर का पशुपती ब्रत केवल संसारिक मनुष्य ही नहीं करता, ये पशुपती ब्रत देवता भी करता, देवता भी,